Hello hi everyone, क्या हाल चाल है सभी के। मेरा नाम है अभिनीत सिंह, स्वागत करता हूँ सभी का अड्डा 247 में। गाइस तो यहाँ पे एक बहुत ही अच्छे मुद्दे के ऊपर हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं, that is SSC JE जो 2023 की तैयारी है ना, इसको कैसे स्टार्ट करें। तो फ्रेशर्स हैं तो हम क्या करें है ना, और अगर जॉब में है तो हम लोग क्या करें, और कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हैं और या फिर जो ड्रॉप आउट स्टूडेंट है तो क्या करें ना। तो वीडियो में बने रहिएगा, तो सीधा स्टार्ट करते हैं ना। तो यहाँ से देखो दोस्तों, तो सबसे पहले बात आती है कि यहाँ पे आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है या फिर है ना, या फिर पास आउट स्टूडेंट है। तो अगर देखो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है तो आपके पास में एडवांटेज क्या रहता है कि यहाँ पे जैसे आपकी जो चीज़ें वो किस में होती है, करंट में होती है ना। जैसे अगर कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है तो आप चीज़ों के साथ में करंटली डील कर रहे हो ना, जो आपके करंट थिंग्स है ना उसके साथ में आप क्या कर सकते हो, डील कर रहे हैं ना। तो लेकिन यहाँ पे साथ साथ में दिक्कत क्या आएगी कि जैसे कॉलेज के काम है वो भी करना होता है, so you have to manage your schedule है ना, कि आपका जो कॉलेज का लेक्चर है उसके बाद में सेमेस्टर एग्जाम के बाद में आपको यहाँ पे जो आपके सब्जेक्ट है उस पर आपको ध्यान देना ही देना है। और अगर पास आउट है तो, तो फिर बात ही नहीं है, तो फिर आपका जो पूरा फोकस है वो आपका पूरा फोकस्ड यहाँ पे हो ही जाना चाहिए ना। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपके डिपेंड करेंगी। अब देखो जैसे पास आउट हो ना, तो पास आउट हो तो यहाँ पे आपको अपना जो शेड्यूल है यानी कि जो टाइम मैनेजमेंट है ना, टाइम मैनेजमेंट वो आपको बहुत अच्छे से करना होगा। मतलब यहाँ पे जो फालतू क्या है ना कि चलो आज संडे है तो आज चलो है ना कोचिंग से छुट्टी है तो बढ़िया जाके है ना अपन लोग यहाँ पे घूम के आते हैं, ये सारी चीज़ें नहीं करना। मतलब फ्लेक्सिबिलिटी देना है बट बहुत ज़्यादा नहीं देना। अगर आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट और जॉब है ना, या फिर क्या है और आप जॉब, तो यहाँ पे आपको स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा। क्या होना पड़ेगा, स्ट्रिक्ट विद टाइम है ना, स्ट्रिक्ट विद टाइम। यानी कि अब यहाँ पे कोई एक्सक्यूज़ नहीं रह जाता। कॉलेज से घर आने के बाद में या फिर जॉब से घर आने के बाद में आपको एटलीस्ट यहाँ से दो से तीन घंटे देना ही देना है। तो मतलब बाकी सारी चीज़ें आपको साइड करनी पड़ेंगी, दोस्ती यारी है ना, और नेटफ्लिक्स ये सारी चीज़ें ना, इन सबसे आपको किनारा करना पड़ेगा। तो ये तो करना पड़ेगा। अगर जॉब चाहिए आपको है ना SSC JE में, एम ई एस में, पी डब्ल्यू डी में, तो ये करना पड़ेगा ना, इसके अलावा कोई चारा नहीं है अपने पास में। नेक्स्ट यहाँ से देखते हैं हमारा दूसरा एस्पेक्ट क्या है कि किसी भी एग्जाम के लिए अपने को क्या पता होना चाहिए, सिलेबस पता होना चाहिए, है ना। तो अब देखिए यहाँ पे अगर सिलेबस की बात करें एग्जाम के लिए, तो आपका यहाँ पे सिलेबस जो है आ, दो आपके यहाँ पे पेपर होंगे आपके, that is a prelims और मेंस है ना। तो यहाँ पे हमारा ये प्रीलिम्स है आपका, so this is a prelims, और यहाँ पे दूसरा क्या हो गया हमारा मेंस हो गया। मेंस यहाँ पे कैसा होता है आपका, सब्जेक्टिव होता है आपका, मेंस आपका सब्जेक्टिव होगा आपका ना, जैसे सेमेस्टर एग्जाम है लाइक this, तो मेंस हमारा सब्जेक्टिव है। और प्रीलिम्स कैसा हमारा ऑब्जेक्टिव है। और प्रीलिम्स जो ऑब्जेक्टिव है यहाँ पे इसके दो आपके पार्ट है ना, तो पार्ट वन यानी कि पेपर वन, तो पार्ट वन में क्या है आपका यहाँ पे नॉन टेक, और यहाँ पे पार्ट टू में क्या है हमारा टेक।
पार्ट टू में क्या है यहाँ पे, that is a paper two में क्या है आपका, तो पार्ट टू में यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे टेक्निकल आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे बात करें किसकी हम लोग टेक की या फिर यहाँ पे नॉन टेक की, है ना। तो यहाँ पे देखिएगा कितने कितने क्वेश्चंस आएंगे आपको, है ना। तो यहाँ पे आपको हंड्रेड एंड हंड्रेड क्वेश्चंस जो हमको देखने को मिलेंगे, कितने, हंड्रेड एंड हंड्रेड, है ना। तो पार्ट टू में हमारा क्या है, यहाँ पे टेक्निकल है, तो टेक्निकल से कितने को मिलेंगे आपको, हंड्रेड क्वेश्चंस यहाँ से देखने को मिलेंगे और जो हंड्रेड क्वेश्चन है वो यहाँ से देखने को मिलेंगे। वहीं अगर सिलेबस की बात की जाए, है ना, तो देखिए जो नॉन टेक है हमारा, और यहाँ पे मेंस में आपका सिर्फ क्या रहेगा, आपका टेक्निकल ही रहेगा, जो आपकी आपका सब्जेक्टिव होगा। यहाँ पे बाकी और कुछ नहीं आएगा ना, ये आपका सब्जेक्टिव ही रहेगा। और बाकी अब यहाँ पे बात करें किसका, अपन प्रीलिम्स का है ना, तो देखिए नॉन टेक, तो नॉन टेक का यहाँ पे अच्छा खासा वेटेज है, मतलब अच्छा खासा के बराबर बराबर वेटेज है ना। तो यहाँ पे आपको क्या पढ़ना है, आपको जीएस प्लस जीके, यानी कि स्टैटिक जीके प्लस जीएस, यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री, सॉरी मैथ नहीं है आपका, है ना। यहाँ पे आपको साइंस, स्टैटिक साइंस और आपका पी, जो आपका केमिस्ट्री बायोलॉजी और फिजिक्स है ना, और वही स्टैटिक जीके, हिस्ट्री, पॉलिटी और आपका ज्योग्राफी है ना, और plus current affair, plus current affair है ना। दूसरा यहाँ पे, और इन तीनों से मिलकर कितने क्वेश्चन आएंगे, पचास क्वेश्चन आएंगे। वहीं बात करें रीजनिंग का, तो यहाँ पे रीजनिंग है ना, तो रीजनिंग का पूरा ही सिलेबस है आपका, और पचास क्वेश्चन कहाँ से आते हैं, रीजनिंग से आते हैं, ठीक है। वहीं अब बात करें टेक्निकल की, तो आप यहाँ से बीइंग इलेक्ट्रिकल इंजीनियर मैं टेक्निकल की जैसे बात करूँ है ना, तो टेक में यहाँ पे आपके क्या क्या सब्जेक्ट है ना, टेक में आपका पहला सब्जेक्ट है नेटवर्क, दूसरा सब्जेक्ट हमारा क्या है, मशीन है आपका, ठीक है। तीसरा सब्जेक्ट क्या है आपका, पावर सिस्टम है हमारा, और चौथा सब्जेक्ट क्या है आपका, मेजरमेंट एंड इंस्ट्रूमेंटेशन है। पांचवा सब्जेक्ट क्या है हमारा, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स है ना, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स एंड प्लस क्या है आपका, यूटिलाइजेशन, ठीक है, यूटिलाइजेशन, ये आपके सब्जेक्ट हो गए ना। और यहाँ पे कितने क्वेश्चन आने, सौ क्वेश्चन जो है आपके यहाँ से आने हैं। तो भैया फिर देर किस बात की है ना, देर किस बात की, यहाँ पे अपनी जो है, क्योंकि यहाँ पे टैग और नॉन टैग को बैलेंस करना बड़ा मुश्किल है ना। तो यहाँ पे एक काम करो, जैसे दिन में मान लीजिए आप यहाँ पे मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप एकदम से तैयारी, मतलब बहुत ज़्यादा आके जैसे कहना थी एक्साइटेशन मोशन में ना, इंपल्स फंक्शन ना बन जाए कि टी इक्वल टू जीरो पे एकदम दस घंटे की पढ़ाई स्टार्ट की ना, धीरे धीरे आपकी जो ड्यूरेशन है पढ़ाई की उसको इंक्रीज करना। तो यहाँ पे आप जैसे सपोज चार घंटे आप पढ़े हैं ना, तो चार घंटे में से मैं कहूँगा कि इनिशियली लेवल पे एक घंटे आप किसको देंगे, नॉन टेक को देंगे, और तीन घंटे किसको देंगे, टेक को देंगे, क्योंकि नॉन टेक आपको सेचुरेट बहुत जल्दी कर देगा। अब नॉन टेक में आप रीजनिंग से स्टार्ट कर सकते हैं, करंट अफेयर से, या फिर जो आपका स्टैटिक जीके है ना, आप उठा लीजिए ल्यूसेंट आपका है ना, हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी पढ़ना स्टार्ट कीजिएगा, रीजनिंग को लगाना स्टार्ट कीजिएगा, because time management तो करना ना। तो यहाँ पे ये आपका सेकंड पहलू हो गया। थर्ड पहलू यहाँ पे है कि स्टार्ट कहाँ से करें, टेक और नॉन टेक, तो इसके ऊपर तो वैसे हम बात कर ही चुके। अब देखो ना, बीइंग टेक्निकल पर्सन ऑब्वियसली हमारा जो टेक्निकल है ना, टेक्निकल वाला सब्जेक्ट है ना, बल्ले बल्ले होता है आपका, स्टार मार्क्स होते हैं इस पे टेक्निकल पे। नॉन टेक आपको है ना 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 है ना ये वाला आता है। तो अब आप करें क्या, अब देखो यहाँ पे आपको पसंद है या नहीं पसंद है ना, इससे एग्जामिनर को कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे कितना कितना वेटेज है बताओ, यहाँ पे 100 क्वेश्चंस टेक्निकल से हैं, 100 ही नॉन टेक्निकल से, बराबर बराबर का वेटेज है ना। तो यहाँ पे मेरी एडवाइस ये है कि आप दोनों से स्टार्ट करेंगे। नॉन टेक में वो पोर्शन स्टॉक वो पोर्शन से स्टार्ट करें जो पोर्शन आपका क्या है, हमारा आपका वीक है ना। तो यहाँ से स्टार्ट कीजिएगा कमज़ोर। तो यहाँ पे जो कमज़ोर टॉपिक है भैया, कमज़ोर है ना, कमज़ोर टॉपिक से स्टार्ट करें, क्योंकि एक बार जो कमज़ोर टॉपिक है ना, इस पर अगर आप में महारत आ गई ना तो नॉन टेक में एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो जाएगा, है ना। और यहाँ पे टेक्निकल में कहाँ से स्टार्ट करेंगे, मेरी एडवाइस है सभी के लिए नेटवर्क से स्टार्ट करें ना। अगर नेटवर्क का बेसिक्स आपका ठीक है तो फिर आप मशीन पावर सिस्टम किसी भी सब्जेक्ट पे जा सकते हैं। How to maintain the continuity, यहाँ पे ये क्या है आपका की ऑफ सिलेक्शन है ना। ये जो यहाँ पे मैंने लिखा है ना, ये क्या है आपका की ऑफ सिलेक्शन। होता क्या है आपके साथ में यहाँ पे ना कि जैसे आप दो घंटे, जैसे मान लीजिए ना आप दस घंटे पढ़े है ना, दस घंटे पढ़े आप इसमें किसमें वन वीक में है ना, लेकिन आपने जो सेकंड वीक आया, सेकंड वीक में ये जो पढ़ाई आपने दो घंटे की और थर्ड वीक में आपने क्या किया, जो कंटिन्यूटी थी उसको मेंटेन ही नहीं किया। आपको लगा कि अरे सर चलो बहुत हो गया ना, अब मतलब बहुत हो गया, यहाँ पे अब हमने दो तीन एक महीने के लिए पढ़ाई कर ली है, थोड़ा सा गॉशिप कर लेते हैं ना, दोस्तों के साथ में घूमा फिरी कर लेते हैं। तो आपने ट्रस्ट मानिए यहाँ पे जितनी भी पढ़ाई की थी ना दस घंटे पर आवर एक वीक में, ये आपकी क्या हो गई, आपकी फिनिश हो गई, वैनिश्ड हो गई आपकी। तो अब यहाँ पे कंटिन्यूटी मेंटेन करने का सबसे अच्छा तरीका है कि मोटिवेट योरसेल्फ है ना, खुद से आ, सबसे पहले खुद को मोटिवेट करके रखें ना। तो क्यों आप यहाँ पे ये मोटिवेशन कैसे भैया, क्यों है ना, यहाँ पे आप क्यों कर रहे हो, ये जो आपकी सरकारी जॉब है क्यों कर रहे हो ना, इस चीज़ को हमेशा याद रखेंगे। और दूसरा देखिए ना, होता क्या है कि यहाँ पे जो सैचुरेशन है ना, सैचुरेशन को आपको अवॉइड करना है। तो इसलिए मैंने शुरुआत में कहा था कि यहाँ पे जब इनिशियल है ना, इनिशियल स्टेट में आप क्या करें, एट इनिशियल स्टेट है ना, इनिशियल स्टेट में आप ना बहुत ज़्यादा पढ़ाई ना करें, यहाँ पे तीन से चार घंटे से स्टार्ट करें ना, और इसको धीरे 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 क्या करें, इंक्रीज करें, जिसमें आपका जो आपका नॉन टेक का पोर्शन है उसको धीरे धीरे से मेंटेन करेंगे। अब ये तो हो गया ये वाले बात है ना। दूसरा देखिए यहाँ पे ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी है ना, चाहे कुछ भी हो जाए आपकी कंटिन्यूटी ब्रेक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कंटिन्यूटी अगर ब्रेक हो गई तो सारे जो कॉन्सेप्ट आपने बनाए थे वो सबका सब बिगड़ जाएगा, है ना। तो कंटिन्यूटी आपकी बिल्कुल भी ब्रेक नहीं होनी चाहिए। अगले यहाँ पे एस्पेक्ट की बात करें तो यहाँ पे स्टेप टुवर्ड्स सक्सेस है ना। तो यहाँ पे देखो किसी भी सब्जेक्ट को, चाहे टेक हो चाहे हमारा नॉन टेक हो ना, आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले जैसे कोई भी सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं ना, तो यहाँ पे पहला स्टेप क्या होगा, कॉन्सेप्ट। उसके क्या बिल्डअप कीजिएगा, कॉन्सेप्ट बिल्डअप कीजिएगा ना, एक एक करके है ना। आपका जो यहाँ पे है ना, स्लोली स्लोली क्या कीजिए, एक एक चीज़ को ध्यान दीजिए, एकदम मतलब हाव भाव में आगे मत बढ़ जाइए। दूसरा यहाँ पे कॉन्सेप्ट बनने के बाद में ना, कॉन्सेप्ट बनने के बाद में आप क्या करेंगे, जो क्वेश्चन है क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे। और यहाँ पे प्लीज़ मेरी एडवाइस है कि पहले जो आप प्रैक्टिस करेंगे वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की करेंगे, है ना। उसके बाद में बुक्स या किसी के क्वेश्चंस लगाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाएंगे, उसके बाद टेस्ट सीरीज लगाएंगे, ठीक है। और अगर यहाँ पे एक काम और कर सकते हैं कि कॉन्सेप्ट जैसे ना कोई भी जैसे टॉपिक पढ़ाना आपने, कोई भी टॉपिक आपने पढ़ाना, जैसे यहाँ पे बेसिक्स आपने पढ़ लिया, थ्योरम पढ़ लिया ना, तो टॉपिक वाइज जो टेस्ट सीरीज है ना, टॉपिक वाइज जो टेस्ट सीरीज है आप उसको लगाएंगे, सो दैट आपको ये पता चल जाएगा कि किसी भी टॉपिक में आपकी कमजोरी क्या है और स्ट्रेंथ क्या है ना। उसके बाद में आपका थर्ड जो यहाँ पे पहलू लिखने जा रहा हूँ वो है आपका रिवीजन, है ना। रिवीजन यहाँ पे की ऑफ सक्सेस है। तो यहाँ पे जो रिवीजन है इसको आप कैसे करेंगे, अब देखो पूरा रिवीजन नहीं करना होता है ना, तो एक बार पूरा रिवीजन करने के बाद अगेन यहाँ पे जो आपके वीक टॉपिक है ना, तो यहाँ पे जो स्टार मार्क कर लो आप पहले, है ना, स्टार मार्क कर लीजिए कि इन टॉपिक को हमको अगेन एंड अगेन रिवाइज करना है। इस तरीके से आप क्या करेंगे, रिवाइज करेंगे। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट प्रैक्टिस और रिवीजन के ऊपर आपको चलना है। अब देखिए यहाँ पे दो तरीके, एक तो आप खुद से तैयारी कर सकते हैं ना, बट अगर आप जॉब में है या फिर आपके जो बेसिक्स है वो कमज़ोर है और आपको एक प्रॉपर गाइडेंस की नीड है, तो यहाँ पे आप मेरी गाइडेंस में तैयारी कर सकते हैं। आई प्रॉमिस यू कि मशीन पावर सिस्टम जैसे सब्जेक्ट आपके टिप पर होंगे। करना क्या है आपको सिंपल अड्डा 24/7 की साइट पे जाना है, यहाँ पे साइट में लॉगिन करना है, सॉरी यहाँ पे साइन इन क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे ऑल कोर्सेज में जाएंगे, ऑल कोर्सेज में गेट एंड इंजीनियरिंग को सिलेक्ट करके अपनी ब्रांच इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल जो भी उसको सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पे SSC je पर जाएंगे। SSC je पे जाने के बाद में यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे सब कुछ आपको दिखेगा ना, तो यहाँ पे जो फाउंडेशन बैच है आपको ना 2023 ये ज्वाइन करना है। फाउंडेशन बैच की एक अलग ही बात है ना, बहुत डिटेल में यहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ। और यहाँ पे देखो आपको ये वाला प्राइस नहीं देना है ना, साढ़े बारह हज़ार। आपको यहाँ पे एक मैजिकल कूपन कोड बताता हूँ मैं। यहाँ पे आपको मैजिकल कूपन कोड यूज़ करना है वाई चार सौ तैंतीस, है ना। जैसे आप इस कोड को यूज़ करेंगे और जैसे अप्लाई करेंगे ना, आपको यहाँ पे एक मैजिक होता हुआ दिखाई देगा। और वो मैजिक आपको क्या होता हुआ दिखाई देगा, यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे आपने जैसे ये वाला कूपन कोड यूज़ किया, आपको यहाँ पे मात्र कितने में पड़ेगा, अट्ठाईस सौ में पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पे ध्यान रहे आपको कोड क्या यूज़ करना है, वाई चार सौ तैंतीस। लेकिन अगर आप कोई दूसरा कोड यूज़ करते हैं, आप मेरी गाइडेंस से बाहर चले जाएंगे। मतलब फिर अगर आप जैसे मेरी गाइडेंस में रहेंगे तो आप डे टू डे कम्युनिकेट कर सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व करा सकते हैं ना, आप कभी मुझसे बात कर सकते हैं। और कोई दूसरा कोड यूज़ करेंगे तो दूसरी गाइडेंस भैया मतलब गाइडेंस के मेरे बाहर चले जाएंगे ना। और देखो पढ़ाना मुझे ही है ना। तो यहाँ पे गाइस आपको यहाँ पे ये जो डिस्काउंट है वो आपको देखने को मिल जाता है। बहुत सारे लोग कहते हैं सर कोर्स लेना जरूरी है ना, बिल्कुल नहीं। अगर आपको लगता है कि आप सेल्फ सफिशिएंट हैं, सेल्फ कैपेबल है, तो आप खुद से कर सकते हैं ना। बट अगर आपको ज़रूरत है यहाँ पे श्योर सिलेक्शन के लिए, अगर थोड़ा सा भी कहीं मतलब ऊपर नीचे आपको लगता है ना, तो देखिए बहुत कम प्राइस है आपका ना। ऐप डाउनलोड करेंगे अड्डा 24/7 को, वहाँ पे कॉइन यूज़ करेंगे तो वो सब पच्चीस सौ तक का ही आपको पड़ेगा ना। तो बहुत ही कम पैसों में आप ये सारी चीज़ें बाय कर सकते हो। ओके चलिए, और इसके अलावा कोई भी अदर क्वेरीज हो तो प्लीज़ let me know, जरूर बताइएगा, मैं आपको यहाँ पे आंसर दूंगा। ठीक है, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लाइक और शेयर करेंगे। Thank you so much everyone.